एक ऐसा एरपोर्ट जहां से ट्रेन भी गुजरती है दुनिया का सबसे छोटा ताला आखिर कितना छोटा है और गाइस मुर्गियों को कैल्शियम की कमी होने पर वह क्या कर सकती है ऐसा ही आठ अमेजिंग फैक्ट आपके लिए हाजिर है न्यूजिलेंड में गीस बोर्न एरपोर्ट दुनिया का एक ऐसा अनोखा एरपोर्ट है जिसके रनवे के बीचों बीच से ट्रेन गुजरती है यहां सुबा साड़े चे से लेकर रात साड़े आठ बजे तक रेल मार्ग और रनवे दोनों ही व्यस्त रहते हैं चैमल गर्ल के नाम से मशहूर एला हर पर एक दुरलब स्तीती के साथ पैदा हुई थी जिसके कारण उनके घुटने पीछे की और जुक गए थे यह 1880 के दशक में टरिंग फ्रीक शोक की स्टार थी जिसके लिए इन्हें 200 डॉलर प्रतिस सता भी मिलता था वेमेन दुनिया का सबसे महंगा दान्थ सर आईजेक न्यूटन का है साल 1816 में उनके दान्थ को 3633 डॉलर में बेचा गया था जिसकी कीमत आज करीफ 36000 डॉलर के बराबर है बाद ये बात है फैक्ट नमर फाइफ ये दुनिया का सबसे चोटा सोने का ताला है जो केरल के गनेश सुब्रेमियम जी ने बनाया है अगर हम इसके वजन की बात करें तो इसका वजन करीब कतालिस मिली ग्राम हाइट तीन मिलीमेटर और परिदी सिर्फ एक सेंटीमेटर के बराबर है फैक्ट नमर फॉर ताली बजाकर ऐसा बड़ा क्या किया जा सकता है मुझे क्या मालूम अभी बाता दाए भाई अभी बाता दाए तो गाइस बता देख की अमेरिका में रहने वाले 20 साल के लड़के डाली टाली बजाई है ऐसा करके उसने एक मिनट में सबसे ज्यादा बार ताली बजाने का वल्ल रिकोर्ड का किताब आसिल किया है तो गाइस मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप भी ताली बजाना शुरू कर चुके हैं अगर धरती पे ऑक्सिजन खतम हो जाए और पुरी दुनिया को 6 महीने के लिए ऑक्सिजन देनी पड़े तो 6 महीने का ऑक्सिजन का खर्चा आखिर कितना होगा तो गाइस आपको जानका हैरानी होगी कि 6 महीने का ऑक्सिजन का खर्चा करी 38 ट्रिलियन डॉलर होगा जो की बहुत ही ज्यादा होता है उससे आप हिसाब लगा ही सकते हैं कि पेड़ हमें मुफ्त में ऑक्सिजन देते हैं इसलिए गाइस हमें अपनी लाइफ में कभी ना क जानी होगी कि जब मुर्गियों के श्रीर में कैल्शिम की कमी हो जाती है तो तब मुर्गियां कई पर अपने ही अंडो को खा जाती है और यह केवल उन्हीं अंडो को खाती है जिसके चूजे नहीं निकल सकते हैं अगर आपका इन सभी facts से related कोई opinion हो तो आप नीचे दिए क comment section में हमें बता सकते हैं और guys अगर आपको वीडियो ची लगी हो तो वीडियो को like और channel को subscribe जूर से कर दीजीगा so guys अब मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में